तो देखिए, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और नाश्ते में हम बनाने वाले हैं राजस्थानी लापसी। इसे हम कुकर में बनाएँगे, बहुत ही टेस्टी बनेगी और मिनटों में बनकर तैयार हो जाएगी। इसे आप सुबह के समय नाश्ते में बना सकते हैं या शाम को जब आपको कुछ मीठा मीठा खाना हो तब भी आप इसे बना सकते हैं। और इसे बिना चीनी के बनाएँगे, यानी कि गुड़ वाली लापसी है ये। video को फुल वॉच कीजिएगा, अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बना लेते हैं राजस्थानी लापसी।
तो देखिए लापसी बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक कप गेहूँ का दलिया लिया है। तो देखिए इसे राजस्थान में बाट भी कहते हैं। ये जो गेहूँ होता है ना, उसके छोटे छोटे से दाने होते हैं, सूजी से बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं और ये बहुत ही हेल्दी होते हैं और खाने में बहुत स्वादिष्ट लगते हैं और बनाना इसको बहुत ही आसान है। तो यहाँ पर मैं देखिए कप से माप रही हूँ, आप किसी भी कटोरी गिलास से माप सकते हैं। अब यहाँ गैस पर मैंने एक कुकर रखा है, आप चाहे तो इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं। कुकर में इसलिए बना रही हूँ ताकि जल्दी से बन जाएगा। अब इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून देसी घी। आप घी की जगह ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन जो लापसी होती है ना, घी में बनाएँगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। घी को अच्छे से गर्म होने देते हैं। अब घी हमारा गर्म हो चुका है तो इसमें डालेंगे कुछ ड्राई फ्रूट। तो यहाँ पर मैंने सूखा वाला जो नारियल आता है ना, जिसे गोला कहते हैं, उसे इस तरह से लंबा लंबा सा कट कर लिया था। अब यहाँ पर थोड़े से काजू ले रही हूँ, तो उसे भी इस तरह से कट किया है। थोड़े से बादाम ले रही हूँ, ये देखिए। अब इन्हें क्या करेंगे, एक से दो सेकंड तक भून लेंगे। घी में भूनने से इनका स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। ये देखिए, तो यहाँ देखिए, अब मैंने यहाँ पर है ना थोड़े से फूल मखाने लिए हैं। मखाने बहुत ही हेल्दी होते हैं और ये ड्राई फ्रूट जो है ना, ये भी बहुत हेल्दी है। ये देखिए, इस तरह से एक मुट्ठी मखाना लिया है, ये भी इसमें डाल देते हैं और इन्हें भी इन्हीं के साथ भून लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, ड्राई फ्रूट अगर आपको पसंद नहीं है या फिर आप कम खाना चाहते हैं या जो भी ड्राई फ्रूट इसमें से पसंद नहीं हो ना, वो स्किप कर सकते हैं। लेकिन ड्राई फ्रूट डालने से जो ये लापसी है ना, बहुत ही हेल्दी हो जाएगी और टेस्ट भी इसका बढ़ जाएगा। अब यहाँ देखिए, ड्राई फ्रूट जो है हल्का सा कलर चेंज कर लिया है इन्होंने। तो अब यहाँ पर मैं दस से पंद्रह किशमिश डाल रही हूँ इसमें। किशमिश से भी इसका स्वाद बहुत बढ़िया आता है। और देखिए, किशमिश को बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है भुनने में, एक से दो सेकंड में देखिए किस तरह से फूलने लगी है। ये देखिए, बस अब क्या करेंगे, इससे ज़्यादा इसे नहीं भूनेंगे। तो चलिए ड्राई फ्रूट को निकाल लेते हैं, अच्छे से तैयार हो चुके हैं। बहुत ज़्यादा भूनेंगे ना आप इसे तो ये कड़वे लगेंगे। तो यहाँ देखिए, मैंने ड्राई फ्रूट को इसमें प्लेट में निकाल लिया है और देखिए कलर कितना प्यारा आ गया है इनका। अब यहाँ पर जो कुकर है, इसी कुकर में हम डाल रहे हैं दो टेबल स्पून देसी घी, क्योंकि हमें दलिए को भूनना है। तो यहाँ पर मैं दो टेबल स्पून देसी घी डाल रही हूँ। और ये जो हमारा दलिया था, जो हमने उठाकर रखा था साइड में, एक कप दलिया इसमें ऐड कर देते हैं।
और दलिया को डालने के बाद गैस को स्लो कर दीजिए और स्लो गैस पर ही आपको इसको भूनना है। तो देखिए, अगर आप फुल पर या मीडियम पर भूनेंगे ना तो दलिया अच्छा नहीं बनेगा और अंदर से तो सिकेगा ही नहीं, बाहर से ये सिक जाएगा लेकिन अंदर से नहीं पक पाएगा। तो दलिया को भूनने का सबसे बढ़िया तरीका यही है कि आप इसे स्लो गैस पर भूनिए। अब यहाँ देखिए, मैं इसे कुकर में डालकर भून रही हूँ तो आप यहाँ पर इसे किसी कढ़ाई में भून कर भी तैयार करके इसमें बना सकते हैं। अब यहाँ देखिए, मैं इसे लगातार चलाते हुए भून रही हूँ और जो दलिया है वो हमारा अच्छे से भून चुका है। देखिए कलर कितना बढ़िया आ गया है इसका। देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, बढ़िया से भून चुका है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है भूनने की इसकी। यहाँ देखिए मैं फिर से आपको दिखा देती हूँ। देखिए दलिया कितना बढ़िया से भुन गया है। ये देखिए, बस इतना ही भूनना है, इसे ज़्यादा नहीं भूनेंगे। अब यहाँ पर देखिए, इस कप से हमने दलिया मापा था तो इसी कप से माप कर यहाँ पर डाल रहे हैं हम दो कप पानी। पानी हमें एक कप और लगने वाला है, लेकिन हम उसका आगे इस्तेमाल करेंगे। तो अभी फ़िलहाल हम यहाँ पर दो कप पानी के डाल रहे हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए, बढ़िया से मिला दीजिए देखिए। और अब इसमें अच्छा सा उबाल आने देते हैं। तो दलिया में बढ़िया सा उबाल आ जाना चाहिए। अब यहाँ देखिए दलिया हमारा अच्छे से उबलने लगा है, बढ़िया सा उबाल आ गया है। तो क्या करेंगे, इस पर लगाएँगे ढक्कन। तो इस पर मैं इस कुकर को बंद कर देती हूँ और इस पर लगा देती हूँ विसल और इसमें दो सीटी लेंगे और फिर गैस को अपने आप रिलीज़ होने देंगे, यानी कि कुकर को ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पर देखिए इसे गैस हमारी इसमें दो विसल लग चुकी है, तो मैं इसे छोड़ देती हूँ ठंडा होने के लिए। अब यहाँ पर देखिए एक बर्तन लिया है मैंने और इसमें डाल रही हूँ मैं एक कप गुड़। तो जिस कप से मैंने दलिया मापा था ना, उसी से माप कर मैं यहाँ पर गुड़ ले रही हूँ। अब यहाँ पर एक कप इसमें डालेंगे पानी। तो टोटल यहाँ पर हमने तीन कप पानी के इस्तेमाल किए हैं। अब यहाँ पर गैस मैंने ऑन कर दिया है। गुड़ को हमें मेल्ट करना है। आप इसकी जगह चीनी भी ले सकते हैं। तो देखिए चीनी जब आप लेंगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, आप डायरेक्ट उसमें भी डाल सकते हैं दलिए में भी। लेकिन जब गुड़ हम लेते हैं तो थोड़ा इस तरह से अलग से इसे बनाएँगे ना शुगर सिरप, तो क्या होगा ना, जो गुड़ में जो भी इम्प्योरिटी होगी, कोई भी धागे वगैरह रेशे वगैरह होंगे ना, तो वो निकल जाएँगे। तो यहाँ देखिए गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो चुका है। इसकी कोई चाशनी नहीं बनानी हमें, बस गुड़ मेल्ट होने तक ही हमें इसे पकाना होगा। अब यहाँ देखिए गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है, इसे ज़्यादा इसे नहीं पकाएँगे। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, गैस को मैं ऑफ़ करने वाली हूँ। यह देखिए मैं अच्छे से मिक्स करके आपको दिखा देती हूँ। देखिए गुड़ बिल्कुल भी नहीं है, तो मैं यहाँ पर इन्हें गैस ऑफ कर दिया है। मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए किस तरह का है ये शुगर सिरप। ये देखिए गुड़ बिल्कुल मेल्ट हो चुका है। अब इसे उठाकर साइड में रखते हैं और हमारा जो दलिया है उसे देख लेते हैं। अब यहाँ देखिए अच्छे से ठंडा हो चुका है कुकर और ये देखिए दलिया देखिए कितने बढ़िया से तैयार हुआ है। देखिए ये देखिए एकदम खिला खिला सा दलिया है देखिए। और देखिए बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ बीच में, देखिए इसका मेजरमेंट बिल्कुल परफेक्ट माप था हमारा, बढ़िया से बनाया। अब इस तरह से थोड़ा सा लीजिए और इसे हाथों से मसल कर देख लीजिएगा। ये देखिए बहुत अच्छे से मैश हो रहा है, अच्छे से तैयार हो चुका है। आप इस तरह से तोड़कर देखेंगे ना, मैश कर कर देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा। देखिए दलिया अच्छे से तैयार हो गया है, बढ़िया से पक गया है और पानी एकदम ठीक था इसमें। देखिए अब यहाँ पर हमने जो गुड़ वाला शुगर सिरप बनाकर रखा था, वो इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक छन्नी ले रही हूँ, ताकि जो भी रेशे वगैरह धागे होंगे वो इसी में रह जाएँगे और इसे छान कर पूरा पानी इसमें डाल दीजिए। ये देखिए, और देखिए किस तरह से इसमें थोड़ी गंदगी है, देखिए। अब यहाँ इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए और गैस को यहाँ पर मैंने स्लो किया हुआ है। अब यहाँ पर जो ड्राई फ्रूट थे वो इसमें ऐड करेंगे ताकि ड्राई फ्रूट भी अच्छे से मीठे हो जाए और थोड़े से ड्राई फ्रूट में रख लेती हूँ गार्निशिंग के लिए। अब अच्छे से इसे भी मिक्स कर दीजिए। अब यहाँ पर आधा चम्मच डालेंगे इलायची पाउडर। आप यहाँ पर केसर भी ले सकते हैं, मैं इलायची पाउडर डाल रही हूँ। अब अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए। गैस को यहाँ पर आपको स्लो रखना है और पाँच मिनट में ही ये पानी ख़त्म हो जाएगा, बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा आपको। ये देखिए अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर दिया है और अब इसे ढक दीजिए और एक से दो मिनट बाद आप इसे चेक कर सकते हैं। तो मैं इसे दो मिनट के लिए ढक देती हूँ, फिर से इसे चेक करूँगी और गैस यहाँ पर मेरा स्लो है। तो चलिए इसे चेक करते हैं। यहाँ देखिए पानी थोड़ा कम हो गया है, देखिए। तो चलिए अभी इसे और पकने देते हैं। टोटल इसको पाँच मिनट लगेगी, बहुत ज़्यादा समय बिल्कुल भी नहीं लगेगा। अब यहाँ देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और दलिया देख लीजिए, जिसे लापसी दलिया कुछ भी कहिए, ये देखिए। अगर आपको बहुत ज़्यादा खिला खिला सा पसंद है तो आप इसे और पका सकते हैं, लेकिन मुझे ना ऐसा ही पसंद है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँ, अभी गैस मेरा चालू है, स्लो किया हुआ है मैंने इसे। अब यहाँ पर इसमें देखिए बहुत ही बढ़िया लग रहा है, एकदम जूसी सा दिख रहा है। अब यहाँ देखिए मैंने जायफल लिया, देखिए इस तरह का जायफल आता है, ये देखिए ये मार्केट में बहुत आराम से मिल जाता है। तो यहाँ पर ग्रेटर लिया है, थोड़ा सा ग्रेट करके डाल रही हूँ, इससे स्वाद इतना गजब आता है, एक बार डालकर ज़रूर देखिएगा। मैंने थोड़ा सा ही डाला है, देखिए बहुत ज़्यादा नहीं डाला है। अब अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए। अब यहाँ पर गैस को ऑफ कर दीजिए, मैंने यहाँ पर गैस ऑफ कर दिया है। और अब इसमें लास्ट में डालेंगे एक टेबल स्पून देसी घी और अब इसे ढककर पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं। गैस यहाँ पर बंद है, इस बात का ध्यान रखिएगा। पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखा देती हूँ। अब यहाँ देखिए पाँच मिनट हो चुकी है और हमारी जो लापसी है वो देख लीजिए कितनी बढ़िया लग रही है। ये देखिए कलर देखिए कितना प्यारा आया है इसके और स्वाद इतना गजब है, पूछिए मत, बहुत हेल्दी और टेस्टी है। तो चलिए फटाफट से इसे सर्व कर लेते हैं। आप इसे गर्मियों में, सर्दियों में, बारिश में कभी भी बनाकर खा सकते हैं, बहुत स्वादिष्ट लगती है। ख़ासतौर से हमारे यहाँ पर इसे सर्दियों में बनाया जाता है या फिर कोई भी मांगलिक कार्य होता है ना, उस पर भी बनाया जाता है। ये देखिए video अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली video की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको रेसिपियां कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और ये राजस्थानी लापसी की रेसिपी कैसी लगी ये भी बताइएगा। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।